दर्शकों, आप देख रहे हैं हमारा बेहद खास कार्यक्रम दाती संग नवरात्रि। दाती जी महाराज इस वक्त लाइव हमारे साथ बने हुए, आइए इनके पास चलते हैं, जानते हैं आपकी सभी समस्याओं का समाधान। दाती जी महाराज जी, बहुत बार ऐसा होता है कि हम कोई जमीन खरीदने जाते हैं, हमें वो जमीन पसंद आ जाती है, सब चीजें पक्की हो जाती हैं, लेकिन फिर ना अचानक से कुछ ना कुछ अड़चन आ जाती है। ऐसे कुछ उपाय आप हम आप हमें बताएँ कि उन अड़चनों का समाधान हो सके, जो जमीन हमें पसंद आई है, जो भूमि हमें पसंद आई है, हम उसको खरीद सकते हैं। जी महाराज जी।
यदि आपको कोई जमीन पसंद आ गई है या घर पसंद आ गया है, लेकिन उसे प्राप्त करने में कठिनाई आ रही है, लीगल मामले आ रहे हैं, आसपास के लोग नहीं चाहते हैं, या कोई ना कोई उस जमीन को दिलाने में नुकसान कर रहा है या रुकावट डाल रहा है, तो ये उपाय आपके लिए रामबाण रहेगा। नवरात्र के पहले दिन ब्रह्म मुहूर्त में उस स्थान की थोड़ी सी मिट्टी लेके आ जाइए, मिट्टी को पात्र में डाल दीजिए, थोड़ा सा गंगा जल डाल दीजिए, थोड़ा सा कपूर डाल दीजिए और अपनी खेतरी जो बीजी है उसके पास इसको स्थापित कर दे। नवरात्रा में नौ दिन अखंड जोत जलाए, हर रोज तीन माला ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे ओम शैलपुत्री देवी नमः इस मंत्र की जाप करें। नवमी के दिन अंकुरित खेतरी में से कुछ जौ निकाले और मन चाही जगह पर जो जगह खरीदना चाहते हैं वहां डाल कर आ जाए और शेष पूजन सामग्री बहते पानी में प्रवाह कर दे। अवश्य आपको मन चाहे घर और भूमि की प्राप्ति होगी। ये अद्भुत उपाय है और माई की कृपा जरूर बरसेगी। नमो नारायण।
प्रश्न मेरे मन में जो थोड़ा हटके मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, जन्म और मरण इन दोनों के बंधन से हमें कैसे मुक्ति मिल सकती है? जी महाराज जी।
बहुत सुंदर सवाल है। जन्म और मरण से मुक्ति का एक ही उपाय है, मनुष्य अपनी चेतना को जाने, मनुष्य अपने श्रम को जाने, अपने भीतर की जो प्रज्ञा है, जो प्रज्ञा भीतर में है, जो जीवनी शक्ति भीतर है, गुरु महाराज की कृपा से जो व्यक्ति भीतर में उस परमानंद के साथ जुड़ जाता है, उस आत्मा के साथ जाता है, स्वयं का बोध कर लेता है, स्वयं के साथ जुड़ जाता है। बिना स्वयं के साथ जुड़े, बिना भीतर के तारों को समझे, जन्म और मरण से मुक्ति नहीं होती। जन्म और मरण से मुक्ति का एक ही साधन है, स्वयं को जानना, उस आत्म तत्व को जानना और जानकर उसके साथ लयबद्ध होना, साधना करना। यही एक तरीका है जन्म और मरण से मुक्त होने का। नमो नारायण।
से राशि पर आते हैं, बात करते हैं मिथुन और कर्क राशि की। इन राशि के जातक क्या कुछ कर सकते हैं कि भूमि भवन की प्राप्ति हो? जी महाराज जी।
बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए भूमि, भवन और वाहन खरीदना चाहते हैं तो यह समय बड़ा अनुकूल है। मिथुन राशि वालों, यदि आपका मन है कि आप घर खरीदें, आपका मन करे कोई जमीन खरीदे, आपका मन है कि वाहन खरीदे, तो ये सुंदर समय है, सुंदर समय है। इस वर्ष व्यवसाय संबंधी, दुकान संबंधी, अस्पताल संबंधी और स्कूल संबंधी भूमि प्राप्ति के प्रबल योग है। माई की कृपा बरसेगी और आपको भूमि और भवन की प्राप्ति जरूर होगी। लेकिन मिथुन राशि वालों अपने दोहरे स्वभाव पर अंकुश लगाएंगे तो और अधिक सफलता मिलेगी। नमूना और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए ये साल भूमि, भवन और वाहन के हिसाब से मन अनुकूल नजर आ रहे हैं। यदि आप अपनी संतान या जीवन साथी के नाम पर भूमि और वाहन खरीदना चाहते हैं तो माई आपकी इच्छा पूरी करेगी और अवश्य आपको माई की कृपा से आने वाले छह महीनों में भूमि और भवन की प्राप्ति होगी। नमो नारायण, नमो नारायण।
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी। कॉलर्स का जुड़ने का सिलसिला हमारे साथ शुरू हो गया है। आइए अपने अगले कॉलर को ले लेते हैं। जी नमस्कार। हेलो, हेलो जी, आपका नाम? आपका नाम क्या? आपको हमारी आवाज आ रही है? हेलो जी, अपना नाम बताइए। हेलो, क्या आपको हमारी आवाज़ आ रही है? दर्शकों, मेरा आपसे निवेदन है, जब भी आप हमें कॉल करें, जब भी आप दाती महाराज जी से बात करना चाहते हैं, सबकी बात कराई जाएगी, सबकी समस्याओं का आज यहाँ पे समाधान कराया जाएगा। लेकिन आपसे मेरा ये निवेदन है कि आप जब भी हमें कॉल करें, अपने टीवी का वॉल्यूम है उसे कम कर दीजिए, उसकी आवाज़ को धीमे कर दीजिए, ताकि हम आपको और आप हमें अच्छे से सुन पाएँ। तथा जब भी आप हमें कॉल करें, अपनी जन्मतिथि और अपने जन्म का समय तथा अपने जन्म का स्थान बिल्कुल सही सही हमें बताएं, ताकि अच्छे से आपकी सभी जो मन की आपकी जिज्ञासा है उनको शांत हम करेंगे, आपकी सभी समस्याओं का समाधान आज हम करेंगे। एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं। जी नमस्कार।
हेलो।
जी नमस्कार, आपका नाम?
संतोष शर्मा।
संतोष जी, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं हाथरस से बोल रहा हूँ, हाथरस के पास मुल्तान से मैडम।
थोड़ा सा तेज बोलिए संतोष जी, आपकी आवाज हमें बहुत कम आ रही है, हम आपको सुन नहीं पा रहे हैं ढंग से।
मैं हाथरस से
बंद कर दो टीवी।
जी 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 जी, अपनी जन्मतिथि बताएं।
बोल रहा हूँ मैडम। एक छः
जी,
एक छः उन्नीस सौ तिरासी।
एक छह उन्नीस सौ तिरासी।
हाँ जी।
जी, और आपके जन्म का समय?
सुबह चार बज के दस मिनट।
सुबह चार बज के दस मिनट। और आपके जन्म स्थान?
मुल्तान।
जन्म स्थान कहाँ का है आपका?
मुल्तान, मुल्तान।
मुल्तान का। पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं आप?
संतोष जी अपना प्रश्न कीजिए महाराज जी से, क्या जानना चाहते हैं आप, पूछिए।
मैं ये जानना चाहता हूँ मैडम कि मतलब मेरे सामने थोड़ी समस्या बनी रहती है, जैसे मैं कार्य करता हूँ
जी।
तो मतलब मेहनत तो पूरी करता हूँ लेकिन उसका फल सही हिसाब से नहीं मिल पाता है मुझको।
जी संतोष जी, आपसे जानना चाहूंगी अभी हाल फिलहाल में क्या कार्य कर रहे हैं आप?
मैं ट्रेडिंग का कार्य करता हूँ मैडम, मतलब जैसे मेडिसिन इधर से उधर करने का काम।
जी। जी चलिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अगली आवाज आप बाबा जी की सुनेंगे। जी बाबा जी। जी बाबा जी, संतोष जी है, इनकी जन्मतिथि है।
वे सभी लोग,
जी। जी बाबा जी, संतोष जी इनकी जन्मतिथि।
वे सभी लोग मेहनत पूरी करते हैं, लेकिन उन्हें मेहनत के अनुरूप फल प्राप्ति नहीं हो रही है। प्रयासों के बावजूद भी मेहनत के अनुरूप फल की प्राप्ति नहीं होने के कारण धन की आवक नहीं रहती है। ऐसी अवस्था में उन सभी लोगों के लिए ये उपाय रामबाण रहेगा और ये अद्भुत उपाय जो कभी खाली नहीं गया है। इस उपाय को नियमित लगातार एक सौ छियासी दिन करना है और नवरात्र को पहले दिन ब्रह्म मुहूर्त में प्रारंभ करना है। बहुत सुंदर उपाय है। मां भगवती की कृपा से ये उपाय कभी खाली नहीं गए। एक मिट्टी का पात्र ले लीजिए, उसमें श्रद्धानुसार दूध भर दीजिए और दूध भरने के बाद माई के सामने रख दीजिए, जल गंगा जल का छींटा दे दीजिए, शुद्ध गाय का दीपक जला दीजिए और ओम ऐंग ह्रीम क्लीम चामुंडाय विचे इस मंत्र की नौ माला जाप कर लीजिए और जाप के बाद ये दूध अपने हाथ से कुत्ते को पिला दीजिए। ऐसा लगातार लगातार एक सौ छियासी दिन करके देखेगा, संपूर्ण मनोकामनाओं की पूर्ति होगी, काम बनेंगे, धन की प्राप्ति, रुकावटें दूर होगी, समस्याओं का निवारण होगा, लेन देन के मसले भी ठीक रहेंगे, पारिवारिक सुख भी मिलेगा, कैरियर और कारोबार संबंधी संपूर्ण परेशानियों का निवारण हो जाएगा। ये उपाय उन सभी लोगों के लिए है कि मेहनत के बाद सफलता नहीं मिलती है। नमो नारायण।
जी महाराज जी, टिहरी गढ़वाल से पार्वती जी हमारे साथ जुड़ गई हैं, उनकी कॉल लेना चाहेंगे। जी नमस्कार पार्वती जी।
हाँ जी नमस्कार।
जी
मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाह रही हूँ।
अपने बेटे का नाम और उनकी जन्मतिथि तथा उनके जन्म का समय।
हाँ मेरे मेरे बेटे का मेरे बेटे का नाम मनील है।
मनिल।
हाँ जी।
जी, या उनका जन्मतिथि
उसकी जन्म तिथि उन्नीस सौ चौरासी
उन्नीस सौ चौरासी कब, समय?
चौरासी हाँ समय शाम चार बज के बीस मिनट।
जी जन्मतिथि पूरी बताइए, दिनांक और महीना तथा सन भी बताइए साथ में।
हाँ चौरासी है छब्बीस नवंबर।
जी 26 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी। जी
हाँ शाम को चार बज के बीस मिनट जन्म स्थान पीलीभीत।
जी जी क्या जानना चाहती हैं आप?
उसकी नौकरी के बारे में चाहते हैं जी।
अभी हाल फिलहाल में क्या कर रहा है मनिल?
अभी कुछ नहीं कर रहा है फ़िलहाल उसको कहीं भी कोई मतलब ठीक से काम ही नहीं मिल रहा है।
क्या उन्होंने पहले कहीं और ट्राई किया था, पहले कहीं उन्होंने कोशिश करी थी?
कुछ नहीं बनता है काम हाँ हाँ पे ना हो जाती है।
मतलब काम बनते बनते रुक जाता है।
जी जी।
चलिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अगली आवाज अब बाबा जी की सुनेंगे। जी महाराज जी।
यदि प्रयासों के बावजूद भी आपको अपने कैरियर में सफलता नहीं मिली, आपकी एजुकेशन अच्छी है, आपने बहुत अच्छी शिक्षा प्राप्त कर रखी और आप कोशिश करते हैं कि आपको कहीं नौकरी मिल जाए और आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, तो ये उपाय रामबाण रहेगा जो कभी खाली नहीं गया। और ये नवरात्र के पहले दिन शुरू करना है। नित्य कर्म से न्यू स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में 108 गुलाब के पुष्प लीजिए, 108 लौंग ले लीजिए और अपने हाथ में एक गुलाब का पुष्प और एक लौंग रख दीजिए। ओम हम पवनंदनाय स्वाहा, ओम हम पवनंदनाय स्वाहा, इस मंत्र का जाप करते हुए ये गुलाब का फूल और लौंग हनुमान जी की सिर चरणों में अर्पित, ऐसा 108 बार करें और लगातार 40 मंगलवार करें। ये पूजा मंगलवार को शुरू करनी है या फिर आप नवरात्र के पहले दिन शुरू करें और लगातार साल भर कर दीजिएगा। कैरियर संबंधी कैसी भी समस्या हो जाएगी हो, उससे उसका निवारण मिल जाएगा। और एक बात और कहना चाहता हूं, यदि आप अपनी संतान के गले में दसमुखी रुद्राक्ष सात दाने डालते हैं तो कैरियर के दृष्टिकोण से बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। नमो नारायण, नमो नारायण।